हेलो स्टूडेंट, बेटा आज हम चैप्टर थ्री पढ़ेंगे क्लास सिक्स का। चैप्टर का नेम हमारा exploring M S Word two thousand sixteen. Okay, chapter three हमारा exploring M S Word two thousand sixteen. चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए द चैप्टर इंक्लूड्स, इस चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना है, header and footer, inserting header and footer, adding date and time in header and footer, inserting page number, footnote and endnote, hyperlink and bookmark. बेटा ये ये हमें पढ़ना है। प्रीवियस क्लास में आप पढ़ चुके हैं हेडर मीन्स क्या होता है। हेड मीन्स बेटा हमारा होता है सर, ठीक, और फुट मीन्स होता है पैर। मतलब हेडर का यूज़ हम हमें हर डॉक्यूमेंट के जस्ट अपर पार्ट में करते हैं और फुटर का यूज़ जस्ट बिलो पार्ट में करते हैं। ओके, एज द नेम। चलिए स्टार्ट करते हैं। Introduction. You have learn about M S Word in your previous classes. आप MS word के बारे में प्रीवियस क्लास में सीख चुके हैं। MS word एक मोर एडवांस फीचर है जो कि हमें अलाउ करता है कि हम उसका यूज़ करके कोई भी आ, अपना वर्क जो है उसको अट्रैक्टिव और इजी वे में हम उसको रिप्रेजेंट कर सकें। Which you will learn in this chapter, जो कि आप इस चैप्टर में सीखोगे कि MS word के पास बहुत से एडवांस फीचर हैं और उसका यूज़ करना आप इस चैप्टर में सीखोगे। Let's recap the concept of MS Word in the previous level. जो भी आपने प्रीवियस क्लास में पढ़ा है उस लेवल से ही जुड़ते कॉन्सेप्ट हैं कुछ, लेकिन इसमें कुछ और ज़्यादा एडवांस है। ठीक है, देखिए जैसे कि आपको रिवाइंड रिमाइंड किया जा रहा है कि MS Word is a program. MS Word एक प्रोग्राम है जो कि यूज़र को अलाउ करता है किसी भी फाइल या ऐसे को राइट करने में, बनाने में, चाहे वो लेटर हो, डॉक्यूमेंट हो, टेबल हो, और भी बहुत सी चीज़ें हैं। MS Word also provide the facility to edit and create text and table. MS Word बेटा ये एक सॉफ्टवेयर है, पता है। MS Word M S Office का एक है, ठीक, जो कि हमें फीचर्स या फैसिलिटीज़ देता है with features, facility with features कि हम अपने जो भी टेबल्स हैं उनको हम या फिर हमारे टेक्स्ट हों हम उनको एडिट कर सकते हैं, उनको रीअरेंज कर सकते हैं, उनको न्यू लुक में हम क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा header and footer. Notice the page of your text. अच्छा, अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि जब भी आप अपनी बुक ओपन करते हो तो ऊपर में देखते हो कि आपका चैप्टर नेम होता है, जस्ट नीचे आपका पेज नंबर होता है, डेट एंड टाइम होता है, कहीं कहीं होता है, कहीं कहीं नहीं होता है, या फिर उनका जो एक स्लोगन होता है वो राइट किया होता है। अपनी डायरी में भी देखिएगा तो ऊपर भी रहता है या नीचे कुछ स्लोगन्स या कुछ इंस्पायरिंग थॉट्स दिए रहते हैं। ठीक, या फिर पेज नंबर होता है। तो बेटा ये दोनों जो हमारे यूज़ होते हैं, जो पेज के हेड में हो, मतलब ऊपर में टॉप पे हो, तो उसको हम हेडर कहते हैं, और जो पेज के या डॉक्यूमेंट पेज के लास्ट में नीचे में हो, बॉटम में हो, उसको हम फुटर कहते हैं। ठीक, notice the page of your text book. अपनी टेक्स्ट बुक के, अभी तो आपके पास बुक अवेलेबल नहीं है, अगर अवेलेबल है तो आप ध्यान दीजिए कि ऊपर आपका कुछ और है, नीचे आपका Windows ten and M S Office two thousand sixteen लिखा होगा, कंप्यूटर लिखा होगा, क्लास सिक्स लिखा होगा, पेज नंबर ट्वेंटी नाइन लिखा होगा। There are few things that appear at the top and bottom of every page. वहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो कि हर पेज के टॉप में और बॉटम में अपीयर हैं। They may be books name, वो हो सकते हैं जैसे बुक का नेम हो सकता है, चैप्टर का नेम हो सकता है, या फिर पेज नंबर हो सकता है, ठीक, जो कि हर पेज में अवेलेबल होता है। और ऐसा भी नहीं है कि हर एक, अगर वन नंबर है तो पूरे पेज में वन नंबर नहीं, ये by default one by one होता है। अगर पेज नंबर वन है तो अनदर पेज जो होगा वो पेज नंबर टू होगा, ठीक। भले चैप्टर का नेम सेम हो सकता है, एक चैप्टर में ज़रूरी नहीं कि हमारे एक पेज होते हैं, कई पेजेस होते हैं। Adding date time in header. अब देखिए अगर आपको हेडर फुटर में डेट एंड टाइम अगर करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे बेटा, ये स्टेप्स दिए हुए हैं यहाँ पे। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि जो भी हमारा डिज़ायर एरिया है वहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे, फिर डेट एंड टाइम पे क्लिक करेंगे, फिर एक डायलॉग बॉक्स आएगा, वहाँ पे एक फॉर्मेट दिया होगा डेट एंड टाइम का, वहाँ से हम चूज़ करके ओके पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा करंट डेट एंड टाइम है वो हमारा पॉइंट टू पॉइंट अपीयर हो जाएगा। वहाँ से हम कर्सर पॉइंट के थ्रू जो भी डिज़ाइन हमें चाहिए, जो भी स्टाइल चाहिए, हम चूज़ करके फिर एस्केप को क्लिक कर देंगे तो वो हमारा हेडर और फुटर में डेट एंड टाइम ऐड हो जाएगा।